उत्तर प्रदेश के प्राइमरी स्कूलों में एक करोर 11 लाक्स ऐसे स्टूडन्स हैं जिनका कोई अतापता नहीं है राज्य सरकार और CAG के अलग-अलग सर्वे में ये बात सामने आई है CAG ने राज्य के 16 जिलों में ये सैंपल सर्वे किया है उत्तर प्रदेश के प्राइमरी स्कूलों में एक बड़ी संख्या ऐसे बच्चों की है जिनका नाम स्कूलों में दर्ज तो है मगर उनका कोई अतापता नहीं है ये बच्चे कभी स्कूल नहीं आए इस बात का पता तब चला जब राज्य सर्कार ने यूपी के सभी प्राइमरी स्कूलों का एक सर्वे कराया जिला शिक्षा सूचना सिस्टम के आकड़ों के मताबिक 2011 से 2016 के दौरान प्राइमरी स्कूल में बच्चों की संख्या 12 करोड 99 लाग है जबकि राज्य सर्कार के सर्वे के मताबिक ये संख्या 11 करोड 88 लाग दर्ज की गई यानि 1 करोड 11 लाग बच्चे ऐसे हैं जो जिला शिक्षा सूचना के तहत रजिस्टर तो हैं मगर उनके पहचान नहीं हो सकी है राज्य सरकार के इस सर्वे के बाद C.A.G. ने उत्तरप्रदेश के 16 जिलों में एक और सर्वे कराया तो उसमें भी यही बात सामने आई C.A.G. ने 16 में से 13 जिले ऐसे पाए जहां बच्चों की संख्या में फर्क मिला सबसे ज्यादा चौकाने वाले आकड़े रामपुर से मिले यहां 52 फीजदी ऐसे बच्चों के नाम रेजिस्टरड हैं जिनका कोई अता पता नहीं था रामपुर के प्राइमरी स्कूलों में रेजिस्टरड बच्चों की संख्या 20,53,000 थी जबकि असल में केवल 13,37,000 बच्चों की ही पहचान की जा सकी Bureau Report, Go News